दोस्तों, हाल ही में एक मामला सामने आया था जहां सुप्रीम कोर्ट ने बिहार हाई कोर्ट के सात जजों की जो याचिका है उस पर केंद्र की मोदी सरकार और बिहार की सरकार को नोटिस जारी करके जवाब मांगा था, रिपोर्ट देने के लिए कहा गया था। उस मामले में सातों जजों का जीपीएफ अकाउंट जो है, जनरल प्रोविडेंट फंड अकाउंट, वो बंद करने की खबर सामने आई थी। हम उस मामले का जिक्र क्यों कर रहे हैं, ये भी आपके दिमाग में सवाल आया होगा। इस मामले का जिक्र इसलिए कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि फिर से एक मामला सामने आया है जहां केंद्र की मोदी सरकार के एक मंत्रालय को अवमानना का नोटिस भेजने की चेतावनी दी गई है, चेताया गया है। यह मामला अब तक का सबसे बड़ा मामला इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि चेतावनी खुद CJI डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने दी है। पूरा मामला क्या है, पूरी खबर क्या है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the Nation. दोस्तों, CJI डीवाई चंद्रचूड़ साहब केंद्र सरकार के रक्षा मंत्रालय पर नाराज नजर आए हैं और काफी नाराज नजर आए हैं। इतने नाराज शायद वो किसी और मामले में नजर नहीं आए और उन्होंने नाराजगी जाहिर करते हुए शायद ही आज तक किसी मामले में कहा हो कि आप सारी चीजें दुरुस्त कीजिए वरना अवमानना का नोटिस आपको जाएगा। उन्होंने सख्त लहजे में कहा है कि सब दुरुस्त कीजिए वरना मानहानि का नोटिस भेज देंगे आपको। अब आखिर किस मामले को लेकर CJI साहब इतना नाराज नजर आए हैं, ये आपको बता देते हैं। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आपको हम जनसत्ता की खबर दिखा रहे हैं। ये खबर कहती है दोस्तों कि रक्षा मंत्रालय ने one rank one pension scheme के तहत रिटायर्ड जजों को एरियर भुगतान की समय सीमा बढ़ा दी। सुप्रीम कोर्ट ने रक्षा मंत्रालय के इसी फैसले पर कड़ी आपत्ति जताई। Chief justice of India D Y Chandrachud साहब ने, जस्टिस पीएस नरसिम्हा ने और जस्टिस जेबी पारदीवाला की बेंच ने मामले पर सुनवाई की। जब सुनवाई हुई तो सुनवाई करते हुए रक्षा मंत्रालय के सचिव से पर्सनल एफिडेविट मांगा गया और उनसे सफाई देने के लिए कहा गया कि आखिर सर्वोच्च न्यायालय ने जब दिशा निर्देश दे दिए थे कि आपको टाइम पीरियड नहीं बढ़ाना है, आपको जो भुगतान है तय सीमा में आपको ये कर देना है, तय समय सीमा में कर देना है आपको, तो भुगतान क्यों नहीं किया गया? और भुगतान नहीं किया तो नहीं किया, आपने उस समय सीमा को बढ़ा दिया, तो दिशा निर्देश और टाइमलाइन के बावजूद भुगतान की समय सीमा को क्यों बढ़ाया गया, ये सवाल पूछा गया बेंच द्वारा, सुप्रीम कोर्ट की बेंच द्वारा रक्षा मंत्रालय के सचिव से। जनसत्ता की खबर के मुताबिक दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने रक्षा मंत्रालय को रिटायर्ड जवानों को मार्च के दूसरे हफ्ते तक one rank one pension scheme के एरियर भुगतान का आदेश दिया था। उन्होंने कहा था कि मार्च के दूसरे हफ्ते तक ये जो भुगतान है ये हो जाना चाहिए और ये उन जवानों के लिए था जो कि रिटायर्ड हैं। अब इसी बीच जनवरी में क्या हुआ, रक्षा मंत्रालय ने एक पत्र जारी कर दिया। पत्र जारी करके क्या कहा दोस्तों, पत्र जारी करके कहा कि तमाम जवानों को चार इंस्टॉलमेंट में एरियर का भुगतान किया जाएगा। रिटायर्ड जवानों की तरफ से पेश सीनियर एडवोकेट हुजैफा अहमदी ने दलील क्या दी वो सुनिए। उन्होंने दलील दी कि जब सुप्रीम कोर्ट ने डेडलाइन तय कर दी थी कि मार्च के दूसरे हफ्ते तक ये सारा भुगतान हो जाना चाहिए, डेडलाइन तय थी, तारीख जो है वो सुनिश्चित कर दी गई थी। तो आखिर केंद्र सरकार इसमें बदलाव कैसे कर सकती है? उनके पास अधिकार है क्या? जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कुछ दिशा निर्देश दिए गए तो उसका कुछ वजूद है नहीं है। वकील ने सवाल किया कि जब कोर्ट ने एक आदेश पारित कर दिया तो क्या डिपार्टमेंट के पास इसे बदलने का अधिकार है? अब तो चार लाख जवानों का निधन हो गया है, क्या वो अपना पेंशन क्लेम कर सकते हैं? इस पर CJI डीवाई चंद्रचूड़ साहब बहुत ज्यादा तल्ख अंदाज में आ गए और काफी ज्यादा नाराजगी उन्होंने जाहिर करते हुए कहा कि ये कोई जंग का मैदान नहीं है, सब कुछ दुरुस्त करिए वरना हम रक्षा मंत्रालय को अवमानना का नोटिस भेजेंगे। सुप्रीम कोर्ट की नाराजगी यहीं तक नहीं थी दोस्तों, इसके आगे बात जो है वो ब्याज यानी इंटरेस्ट तक पहुंच गई। रक्षा मंत्रालय के सचिव से व्यक्तिगत एफिडेविट फाइल करने का आदेश देते हुए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पूछा गया कि जब उच्चतम न्यायालय ने आदेश दिया था तो अचानक ऐसा आदेश जारी करने की आपको क्या जरूरत आन पड़ी? कोर्ट द्वारा निर्धारित 15 मार्च की समय सीमा के अंतर्गत अगर सुरक्षा कर्मियों को एरियर का भुगतान नहीं किया जाता है तो 9% की दर से ब्याज का भुगतान भी आपको करना पड़ेगा, यानी इंटरेस्ट भी लगेगा। अभी तक तो हम आपको कह रहे थे कि आप जो उनका रिटायर पेंशन है वो आपको, आप उनको भुगतान कर दीजिए, आपने वो नहीं किया तय सीमा के तहत। तो अगर तय सीमा के तहत आपने वो नहीं किया है और अभी हमें पता चल रहा है कि हमारे दिशा निर्देशों की भी अवमानना पूरी तरीके से हुई है, तो पहले तो ये बताया अवमानना क्यों हुई, और दूसरी बात ये कि अगर नहीं किया आपने भुगतान दोबारा तो 9% की दर से ब्याज, ब्याज का भुगतान करने के लिए तैयार रहिएगा। यानी सीधे तौर पर सरकार के रक्षा मंत्रालय को जबरदस्त डांट सुनने को मिली है, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट की अवमानना से जुड़ा हुआ है। मामले में वाकई रक्षा मंत्रालय पर गंभीर आरोप लगे हैं, मगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने जो कहा है दोस्तों उसकी चर्चा हर तरफ हो रही है। जिस तरीके से तल्ख अंदाज में वो नजर आए हैं, जिस तरीके से गुस्सा उन्होंने जाहिर किया है, नाराजगी उन्होंने जाहिर की है, जाहिर सी बात है देखिए मामला कोई आ, छोटा नहीं है और आ, आ, कोई भी मामला वैसे तो छोटा नहीं होता, लेकिन ये जो पूरा मामला है ये जवानों से जुड़ा हुआ है, देश के जवानों से जुड़ा हुआ है, वो जवान जो रिटायर हो चुके हैं। और जैसा वकील साहिबा का कहना भी है कि कई जवानों की, कई जवान जो है वो शहीद भी हो चुके हैं। हालांकि देखिए जैसा हम बार-बार कहते हैं दोस्तों कि CJI डीवाई चंद्रचूड़ अपने हमेशा ही अपने बयानों की वजह से सुर्खियों में रहते हैं। इस मामले के अलावा उनका एक और बयान इस वक्त काफी ज्यादा चर्चा में है। मैं दोबारा आपको जनसत्ता की ही खबर दिखा रही हूं। यह खबर कहती है कि नलसार यूनिवर्सिटी के सेमिनार में CJI साहब ने कहा कि छात्रों को वकालत से बाहर की चीजों को भी खंगालते रहना चाहिए। CJI ने आगे बताया कि कोविड के दौरान वो एक केस की सुनवाई कर रहे थे।
महिला वकील लाइव स्ट्रीमिंग पर अपनी दलीलें पेश कर रही थी। इसी दौरान होता यह है कि पीछे से बच्चे के रोने की आवाज आती है। महिला वकील ने तत्कालीन जस्टिस चंद्रचूड़ से माफी मांगी। CJI ने बताया कि मैंने आ, महिला वकील को कहा है कि वकालत एक ऐसा पेशा है जहां सबको साथ लेकर चला जाता है, यहां हर किसी के लिए समान अवसर है। CJI साहब ने आगे ये भी कहा कि देश में एक ऐसा संस्थान है जो सभी को एक समान बनाता है। एक मूर्ख को भी अल्बर्ट आइंस्टाइन बना, बना, बनाया जा सकता है, तो एक अनपढ़ को किसी कॉलेज का प्रेसिडेंट भी बनाया जा सकता है। उनका कहना था कि ये संस्थान कोई भी कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट भी हो सकता है, या अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट भी हो सकता है। वकालत के बाद आप लोगों को सीखना होगा कि आप अपने आसपास के माहौल को देखें और कोशिश करें कि दुनिया के साथ-साथ आसपास के लोगों को भी राहत मिल सके। CJI साहब की इन तमाम बातों की वजह से नजर आता है दोस्तों कि इस क्षेत्र को वो कितना बाखूबी समझते हैं, किस हद तक इस इस पूरे क्षेत्र को गंभीरता से लेते हैं, तमाम मामलों को गंभीरता से लेते हैं और उनके तमाम बयानों में ये चीजें नजर आती हैं। कई लोग ऐसा भी मानते हैं कि CJI साहब को लेकर लोगों की काफी अलग-अलग राय हो सकती है, लेकिन एक बात तो पक्की है कि वो हमेशा से ही जमानत देने की सहमत रहे हैं, जमानत देने के लिए हमेशा उसके लिए वो सहमति में रहे हैं। तो ये काफी लोगों ने ट्वीट करके जानकारी भी दी। साथ ही उस क्षेत्र के आने वाली पीढ़ियों को भी वो बेहतर तरीके से समझते हैं क्योंकि उस दौर से गुजरे हैं और अभी आप देख सकते हैं कि उनके तमाम निर्णयों में, उनके तमाम फैसलों में ये जो झलक है दोस्तों कहीं ना कहीं नजर आती है। जाहिर है ये बातें मिसाल कायम करने वाली हैं, साथ ही उनका फैसला भी मिसाल कायम करने वाला ही होता है, अभी तक तो रहा है। एक बार फिर उन्होंने यही मिसाल कायम की है और जो उन्होंने छात्रों को सिखाया है वो निभाते हुए भी लगातार दिख रहे हैं दोस्तों। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।